देखिए, आज लगभग पैंसठ राज्यसभा के सांसदों ने manipur पे चर्चा का नोटिस दिया और ये कहा एक लंबी और एक विस्तार से manipur पे चर्चा सदन के भीतर हो। अगर सत्ता पक्ष ये चाहता है कि manipur पे चर्चा हो और अगर सत्ता पक्ष चर्चा कराने के लिए प्रतिबद्ध है तो उन पैंसठ नोटिसेस में से कोई एक भी नोटिस पे अपनी स्वीकृति दे दीजिए और चर्चा शुरू हो जाएगी। केवल सदन में आकर ये चिल्लाने से कि हम चर्चा चाहते हैं, चर्चा नहीं होगी। पैंसठ नोटिस शायद आज तक भारत के संसदीय इतिहास में, राज्यसभा के इतिहास में उन्नीस सौ बावन से लेकर आज तक पहली बार इतनी बड़ी संख्या में सांसदों ने दो सौ सड़सठ का नोटिस दर्ज कर कर कहा कि हमारे देश का एक अभिन्न अंग, हमारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण बॉर्डर स्टेट manipur जल रहा है, manipur के विषय में चर्चा हो। लेकिन सरकार ये चर्चा नहीं चाहती। मानसून का सत्र 20 जुलाई 2023 को शुरू हुआ था, आज 31 जुलाई 2023 है, 11 दिन हो गए। 11 दिन में किसी एक भी दिन अगर सरकार manipur पे चर्चा करा लेती तो बाकी के वर्किंग डेज बच जाते और उसमें लेजिस्लेटिव काम हो जाता। हम भी चाहते हैं कि सदन चले। और आज मुझे याद आता है उस समय के leader of opposition Arun Jaitley ji और उस समय की नेता विपक्ष सुषमा स्वराज जी लोकसभा की, उनके कथन की याद आती है कि कभी-कभी सदन में विपक्ष की आवाज सुनवाए जाने के लिए अगर आपको अपनी आवाज बुलंद करनी पड़े तो उससे लोकतंत्र मजबूत होता है, लोकतंत्र कमजोर नहीं होता। और आज उसी कथन का हवाला देते हुए हम चेयरमैन साहब से, सभापति जी से हाथ जोड़कर विनती करना चाहेंगे कि manipur के विषय पे चर्चा हो। और जब जब एक विस्तार से लंबी चर्चा होती है, संसदीय कन्वेंशन ये कहता है कि देश के प्रधानमंत्री जी आकर उस बहस में हिस्सा लेते हैं। जैसा कि अभी बताया गया, देश के कई प्रधानमंत्री सदन के भीतर आकर इस विषय पे जब भी रूल 267 के हिसाब से बहस हुई है, सदन के भीतर आकर उन्होंने अपना वक्तव्य दिया है। जवाहरलाल नेहरू जी से लेकर डॉक्टर मनमोहन सिंह तक तमाम प्रधानमंत्री सदन के भीतर आए और अपना वक्तव्य दिया। इसीलिए हम चाहेंगे कि as head of the government honourable prime minister भी Parliament में आए। दोनों में से जो सदन उन्हें पसंद है, लोकसभा पसंद है तो लोकसभा, राज्यसभा पसंद है तो राज्यसभा, दोनों में से किसी भी सदन में आकर manipur पे अपनी बात रखें और सरकार क्या कदम उठाने जा रही है इस विषय से पूरे देश को अवगत कराएं।
From breaking news, detailed analysis, in-depth interviews and explainers, follow the Times of India.
Subscribe to our YouTube channel. Don't forget to like our videos and hit the bell icon to stay updated with the latest.